इलेवेंथ के एग्जाम तो हमारे कंप्लीट हो गए, तो क्या इससे हमारी इलेवेंथ कंप्लीट हो जाती है? या इलेवेंथ मान लो अच्छे से नहीं पढ़ा तो ऐसा नहीं था कि मेरी इलेवेंथ वेस्ट हो गई। अब मान लो इलेवेंथ से आप ट्वेल्थ में भी आ गए हो, तो क्या इलेवेंथ आपकी ट्वेल्थ क्लास में हेल्प करती है? और अगर ट्वेल्थ हमें करनी है तो कब से करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए? ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं जो हर स्टूडेंट के दिमाग में आते हैं जब वो इलेवेंथ से ट्वेल्थ क्लास में जाता है। तो ठीक है, तो कोई चिंता की बात नहीं है, आपके पास का भैया आए हैं आज बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन लेकर के, जहां पर हम इसी पर चर्चा करेंगे कि आप ट्वेल्थ कैसे करोगे, इसकी बेस्ट स्ट्रेटजी, बेस्ट तरीका क्या हो सकता है, जैसे कि अगर आप करते हो तो पूरी ईयर आप जब ट्वेल्थ करोगे और अपने एग्जाम दोगे फाइनल टाइम पे तो बहुत स्मूथ चले और एग्जाम में भी आप बहुत अच्छे तरीके से अपना काम कर पाओ। ठीक है, तो देखो इसके लिए अगर बात करें, सबसे पहले हम थोड़ा सा समझते हैं ट्वेल्थ की थोड़ी सी इंपॉर्टेंस समझ लेते हैं। देखो ये तो सभी को पता है भाई, ट्वेल्थ आपकी बोर्ड्स होती है, बोर्ड्स के एग्जाम होते हैं तो यहाँ पर कहीं ना कहीं इसका प्रेशर भी रहता है हर बच्चे को कि यार बोर्ड्स का एग्जाम है, मतलब कि भाई करना तो है ही। जैसे टेंथ आपकी बोर्ड्स थी, अब ट्वेल्थ भी आपकी बोर्ड वैसी है ही, तो यहाँ पर भी आपको मेहनत करने की जरूरत तो है ही। क्यों? क्योंकि आपके पास पता है आपको कि भाई ट्वेल्थ की परसेंटेज बहुत जगह हेल्प करती है। कहाँ पर? आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में। क्योंकि आपको पता है भाई जैसे कई आपके एग्जाम्स हैं, जैसे जे ई का एग्जाम हो गया, आपको पता है ना वहाँ पे आपके पास मिनिमम एक क्राइटेरिया रहता है आपकी ट्वेल्थ की परसेंटेज का, जो कि हेल्प करता है आपको पेपर के लिए एलिजिबल बनाता है। आपको पता है ना सभी को ये वाली चीज़, तो जैसे कि जे ई का एग्जाम होता है, आपको पता है वहाँ पे मिनिमम सेवेंटी फाइव परसेंट सभी को चाहिए, अदरवाइज आप ये एग्जाम ही नहीं दे पाओगे। तो ऐसे बहुत से एग्जाम्स होते हैं जहाँ पर ट्वेल्थ की परसेंटेज मिनिमम चाहिए होती है, इसलिए भाई ट्वेल्थ में मेहनत तो करनी है। इसके अलावा और भी जगह होती है जहाँ पर ट्वेल्थ हेल्प करती है, जैसे आपके स्कॉलरशिप में। जब आप एग्जाम क्रैक करके, मान लो आपने जैसे जे ई का एग्जाम ने दे दिया, आप आई I T में पहुंच जाते हो, ठीक है, तो वहां पर भी स्कॉलरशिप्स मिलती हैं और वो आपको कब मिलती हैं? जब आपके पास ट्वेल्थ में अच्छी परसेंटेज होती है। तो तो इसलिए ट्वेल्थ में करना तो अच्छा है, क्योंकि आपको एग्जाम देने के लिए भी और इसके अलावा एग्जाम देने के बाद जब आप अपने मनपसंद के कॉलेज में जाते हो तो वहां पर भी आपके पास स्कॉलरशिप्स मिलती हैं जो कि ट्वेल्थ परसेंटेज पर ही मिलती हैं। तो इसलिए ट्वेल्थ करना तो भाई अच्छा है, ठीक है। अब सवाल है भाई कैसे करना चाहिए, क्या करना चाहिए? तो आपका सबसे पहला काम जो होता है वो है क्या, आपका सिलेबस देखना। अगर आप कभी भी ट्वेल्थ पढ़ रहे हो, चाहे आप किसी भी बोर्ड्स के क्यों ना हो, हमेशा सबसे पहला काम क्या रहता है, आप हमेशा पहले सिलेबस देखो, क्योंकि आपको पता है भाई सिलेबस में कहीं ना कहीं चेंज होता रहता है। जैसे कि अगर बात करें अपने cbse की बात करते चलो, ठीक है, आपको पता है cbse के अंदर पुरानी सिलेबस की अगर हम बात करें, ओल्ड सिलेबस की अगर बात करें तो केमिस्ट्री में जैसे हम बात करें तो आपके पास ये सारे के सारे चैप्टर्स थे, सभी को पता है ये सारे के सारे आपके केमिस्ट्री के चैप्टर्स हैं, है ना, और ये थे लेकिन आपके पहले के टाइम पे, ठीक है। अगर मान लो कोई स्टूडेंट ऐसा है जो उसने सिलेबस नहीं देखता और वो डायरेक्टली पढ़ना स्टार्ट करता है तो उसका बहुत लॉस है। क्यों लॉस है? क्योंकि पता है भाई सिलेबस चेंज होता रहता है। जैसे इस साल की अगर बात की जाए तो आपको पता है भाई cbse का जो नया सिलेबस था उसमें काफी सारे चैप्टर रिड्यूस हो गए थे, है ना। और इसी तरीके से अदर जो आपके बोर्ड थे, चाहे आपको आप एम पी बोर्ड हो चाहे वो यू पी बोर्ड क्यों ना हो, हर टाइप के बोर्ड में कहीं ना कहीं सिलेबस में चेंज आया था, है ना। जो कि हमारा ओल्ड सिलेबस था उससे काफ़ी ज़्यादा चेंज हुआ। आपको दिख रहा होगा काफ़ी सारे चैप्टर जो यहाँ पर आपको दिख रहे हैं वो आपके नए सिलेबस में नहीं थे। तो अगर आपने सिलेबस ही नहीं देखा और डायरेक्टली पढ़ना स्टार्ट किसी ने कर दिया तो ऐसे में तो बहुत प्रॉब्लम है, आप उन चीज़ों का पढ़ना स्टार्ट कर दोगे जो आपके एग्जाम में है ही नहीं, ठीक है। तो इसलिए पहले सिलेबस देखना तो सबसे इंपॉर्टेंट रहता है। सबसे पहला काम हर स्टूडेंट का रहता है, चाहे वो किसी भी बोर्ड का क्यों ना हो, cbse बोर्ड हो, चाहे वो आरबीएसई बोर्ड हो, चाहे वो यूपी में पढ़ रहा हो, चाहे वो एमपी का हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। हर किसी को पहला काम क्या होता है, अपना सिलेबस चेक करना है, ओके। तो अगर ट्वेल्थ पढ़ने जा रहे हो, स्टार्टिंग कर रहे हो खुद से भी, तो पहला काम क्या है, सिलेबस खुद से चेक करो, ठीक है। सबसे पहला काम आपका ये रहता है। आपका सारा सिलेबस आपके नेट पे रहता ही है, आराम से देख सकते हो। वहां पर आपको प्रॉपर पता चलेगा भाई क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना, क्या अभी एग्जाम में आपके आएगा, क्या आपके इस साल सिलेबस में है, क्या नहीं है, ठीक है। तो पहला काम क्या होता है, हमेशा सिलेबस चेक करना चाहिए, ठीक है। अब जैसे केमिस्ट्री की अगर बात करूं, ठीक है, तो आपको पता है केमिस्ट्री में आपको पता ही है भाई आपके पास फिजिकल, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक तीन टाइप की केमिस्ट्री होती है। तो इसका आप थोड़ा सा डिवाइड कर सकते हो, जिससे आप थोड़ा कैटेगरी वाइज डिवाइड करो, क्योंकि इससे क्या रहेगा, इससे ये फायदा रहता है कि आपको एग्जैक्टली पता रहता है कि कहां पर आपको कितनी मेहनत करनी है। सिंपल बात है, ऐसा नहीं कि डायरेक्टली बस सिलेबस देख लिया पढ़ना स्टार्ट कर दिया, नहीं। हमेशा आपको पता है भाई तरीका होता है पढ़ने का। तरीका क्या रहता है, जब आप सिलेबस देख लो ना, तो सिलेबस देखने के बाद हमेशा अपने जो भी तो चैप्टर्स हैं उनको प्रॉपर तरीके से कैटेगरी में डिवाइड करो। जैसे कि हम केमिस्ट्री की बात करते हैं तो केमिस्ट्री में क्या रहता है, हमारे पास फिजिकल, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक रहती है। तो इसके अकॉर्डिंग आपको आराम से आइडिया पता चल जाएगा भाई किधर कितनी मेहनत करनी है। इनऑर्गेनिक में केवल दो ही चैप्टर है, फिजिकल में आपके पास केवल तीन चैप्टर है, या ऑर्गेनिक में आपके पास पांच चैप्टर्स हैं। तो ये पूरा आइडिया आपके पास रहना चाहिए कि भाई किधर कितना मेहनत करना है, जिससे कि आप कम मेहनत में भी ज्यादा से ज्यादा मार्क्स ला सको। देखो ये बात तो है भाई, हार्ड वर्क तो करना ही करना है, लेकिन हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क करना भी बहुत जरूरी होता है। क्योंकि आज के टाइम पे देखो ये तो फिक्स है, hard work is the key to success, ये तो फिक्स है, इस पर तो कोई डाउट है ही नहीं। लेकिन हार्ड वर्क के साथ साथ आज के टाइम पे स्मार्ट वर्क भी काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप स्मार्टली करते हो ना तो आप हार्ड वर्क को इतना इफेक्टिव कर पाओगे कि आप औरों से भी ज्यादा अच्छा कर पाओगे। इसलिए हार्ड वर्क तो करेंगे, प्लस स्मार्ट वर्क भी करना है। और स्मार्ट वर्क का सही तरीका क्या है, ये तरीका है कि आप सिलेबस देखो, सिलेबस के बाद आराम से हर एक को प्रॉपरली कैटेगराइज करो, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। अब देखो अगर हम बात करें, हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल दिमाग में हर स्टूडेंट को आता है क्या कि आपके इलेवंथ या ट्वेल्थ में काम आती है क्या, ये चीज होता है? तो बिल्कुल बिल्कुल ये बात बिल्कुल सही है कि इलेवंथ ट्वेल्थ को सपोर्ट करती है, पूरी तरीके से करती है। क्योंकि इलेवंथ में क्या रहता है, आपके पास बेसिक रहता है, जितने भी आपका बेसिक रहता है ना वो सारा का सारा आप इलेवंथ में सीखते हो। जैसे केमिस्ट्री में हम बात करें, पूरा बेसिक आपका ट्वेल्थ का जितना भी बेसिक रहेगा ना, सारा का सारा हम इलेवंथ में देखते हैं। तो एक क्वेश्चन आता है, तो क्या हमें इलेवंथ शुरू से करनी चाहिए? क्या अगर इलेवंथ अच्छे से नहीं पढ़ी तो क्या आप स्टार्टिंग से करोगे? नहीं, मैं कहता हूं ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है। क्या करना चाहिए आपको, आपको केवल जो आपके टॉपिक्स और चैप्टर्स हैं, बस अगर आप इनको अच्छे से कर लेते हो तो भी आप बहुत अच्छे तरीके से अपनी ट्वेल्थ पूरी स्मूथली कर पाओगे। कौन कौन से रहते हैं हमारे पास? हमारे पास रहते हैं ये सारे चैप्टर्स, ठीक है। तो सारे चैप्टर्स मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिखे हुए हैं, बस इनको आप अच्छे तरीके से इलेवंथ में देख लेना। आपके इलेवंथ के चैप्टर्स होते हैं, टॉपिक्स एंड चैप्टर्स लिखे, बस इनको कर लेना। इवन जो लोग आप में से कॉम्पिटिटिव एग्जाम की जो तैयारी कर रहे हो उनमें भी अगर आप देखोगे ना तो इलेवंथ के ये वो पार्ट होता है जो सबसे ज्यादा आता है आपके एग्जाम में भी, और ट्वेल्थ को भी सपोर्ट करने वाला है। तो बेस्ट क्या है आपको, बस आप इसको अच्छे से कर लो, ठीक है। तो अब बात ये आती है कि यार कैसे कैसे करना चाहिए। अब देखो ट्वेल्थ करने वाले हो तो कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। क्या पूरी ट्वेल्थ क्लास में जब आप पूरी साल मेहनत करोगे, ठीक है, तो कुछ चीज़ें हमेशा आपको ध्यान रखनी है। क्या क्या ध्यान रखनी है? नोट्स सभी को बनाना है, ठीक है। ओके, नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, सीधी सीधी बात है। ओके, एग्जाम में अगर करोगे तो नोट्स तो चाहिए ही चाहिए ना, तो ये तो आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी कोचिंग में हो, चाहे आप किसी भी स्कूल में क्यों ना पढ़ते हो, आप कुछ भी कहीं से क्यों ना पढ़ते हो, मेन क्या है आपके पास ये कुछ चीज़ें हमेशा होनी चाहिए। प्रॉपर नोट्स आपके पास हमेशा होने ही चाहिए, ठीक है। इसके अलावा क्वेश्चन प्रैक्टिस हमेशा करते रहनी है। क्यों? अगर आपको पता है फिजिकल केमिस्ट्री अगर आएगी तो वहाँ पे न्यूमेरिकल्स आएंगे आएंगे, या ऑर्गेनिक अगर आएगी तो कहीं ना कहीं वहाँ पे रिएक्शंस भी आती हैं, तो वहाँ पर इसके लिए आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करनी है, हर बार करनी है, ठीक है। इसके अलावा आप हमेशा पीवाईक्यूज करते रहे करो, क्योंकि पीवाईक्यूज से आपको आइडिया मिलता है कि भाई एग्जाम में क्या चीज़ आती है। तो कोई भी चैप्टर करो हमेशा से क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहना, और साथ ही साथ उसी टाइम पे जब चैप्टर कंप्लीट हो जाए अपने पीवाईक्यूज देखो, ताकि जब आप एंड टाइम पे अगर देखोगे ना ये सब चीज़ें तो बहुत लोड लगेगा, इसलिए साथ के साथ ये चीज़ करते रहो। तो ऐसा करोगे ना तो बहुत इफेक्टिव वे में कर पाओगे। देखो ये नहीं कि केवल पढ़ना है, नहीं, इफेक्टिव वे में पढ़ना है, हार्डवर्क नहीं करना केवल, हार्डवर्क के साथ स्मार्ट वर्क भी करना है, ओके। इसके अलावा टाइमली रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, ये सभी को पता है। अब एग्जाम जब करीब आएगा तो आप पूरे नोट्स नहीं कर पाओगे, आपको इसके लिए शॉर्ट नोट्स भी चाहिए होते हैं। तो शॉर्ट नोट्स हमेशा हर चैप्टर के बनाना, ठीक है, चाहे वो आपकी केमिस्ट्री हो, चाहे वो फिजिक्स आपकी फिजिक्स हो, चाहे वो आपकी बायो हो, चाहे वो आपकी मैथ्स हो, चाहे वो इंग्लिश हो, कुछ भी हो, चाहे कोई भी चैप्टर कोई भी आप सब्जेक्ट क्यों ना पढ़ते हो, हमेशा शॉर्ट नोट्स चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि जब एग्जाम के टाइम चलेगा तो आपको करना होगा क्विक रिवीजन, बहुत फास्ट रिवीजन करना होगा, क्योंकि पता नहीं भाई कितना गैप दिया जाए, कभी हो सकता है गैप ज़्यादा दे दें, कभी हो सकता है गैप कम दें, तो ऐसी कंडीशन में शॉर्ट नोट्स सबसे ज़्यादा हेल्प करते हैं, ठीक है। तो ये तो बना के ही रखने सभी को, तो नोट्स प्रॉपर भी बनाओ और इसके अलावा शॉर्ट नोट्स भी बनाओ, जिससे कि एग्जाम टाइम पे तो यही चीज़ काम आएंगी। प्रॉपर नोट्स पूरा पढ़ने का टाइम किसी को नहीं मिल पाता, बहुत सारे चैप्टर्स होते हैं, तो इसलिए शॉर्ट नोट्स बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, ठीक है। इसके अलावा प्रॉपर टेस्ट दो, क्योंकि टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर आपकी काबिलियत देखी जाती है कि आप कितना कर पाते हो, कितना सीख रहे हो, तो वो कैसे पता चलता है? वो आपके टेस्ट से ही पता चलता है। तो ये सारी सारी चीज़ें होती हैं जो कि पूरे साल आपको हमेशा ध्यान रखनी है, ठीक है। क्या क्या नोट्स बना के रखना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस खुद से करते रहनी है, पीवाईक्यूज लगाते रहना, जैसे ही चैप्टर हो जाना तुरंत पीवाईक्यू लगा लो, बस वेट करना ही नहीं है, ठीक है। इसके अलावा हर कुछ टाइम में अपना रिवीजन करते रहो, शॉर्ट नोट्स बना के रखना, क्यों? क्योंकि एग्जाम टाइम पे शॉर्ट नोट्स काम आते हैं, ठीक है, क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं बचता कि आप पूरा का पूरा पढ़ पाओ, ठीक है। पूरे नोट्स पढ़ने का टाइम बहुत कम किसी को मिल पाता है, इसलिए शॉर्ट नोट्स बेस्ट होता है, तो इसको हमेशा बना के रखना है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है। इसके अलावा टेस्ट देते रहने हैं, जिससे कि आपकी खुद की प्रैक्टिस होती रहे, कि जब एग्जाम में जब आप दो, जब अपना एग्जाम आप देने जाओ तो उस टाइम पे आपको कुछ ऐसा ना लगे कि यार टेस्ट एग्जाम कैसे देना है, ऐसे कोई हिचक ना रहे। वो सारी जो भी हेजिटेशन होती है ना, वो टेस्ट देते देते खुद ब खुद खत्म हो जाती है, ओके। तो ये सारी चीजें होती हैं जो आपको हमेशा ट्वेल्थ में करते रहनी है, ठीक है। अब देखो सवाल ये आता है कि भाई ये कैसे किया जाए। सिंपल बात है, या तो आप जिस भी कोचिंग में पढ़ रहे हो, जिस भी स्कूल से पढ़ रहे हो, चाहे किसी भी आप ऑनलाइन ऑफलाइन जिस भी कोचिंग में आप पढ़ते हो, ठीक है, वहां से तो आपको ये सब कुछ करना ही करना है, ठीक है। तो हार्ड वर्क तो करना ही करना है, ये तो सिंपल है। लेकिन आप यहाँ पे थोड़ा स्मार्ट वर्क भी कर सकते हो। कैसे कर सकते हो? आपके लिए एक बहुत ही स्पेशल कोर्स आपके लिए हम लेकर आ रहे हैं, जो कि कौन सा है आपका बिलीवर्स का आपका एक कोर्स है, जो स्पेशली class twelve के लिए, जिसमें कि हम पूरी चीज़ें हर एक चीज़ को अच्छे तरीके से समझते हुए करेंगे। आपको पता ही है, आपके भास्कर भैया ने पढ़ाया ही था आप सभी को, है ना, तो भास्कर भैया तो आपको पढ़ाएंगे यहाँ पे केमिस्ट्री। इसके अलावा जो आपके और टीचर्स हैं, जैसे अक्षय सर मैथ्स के टीचर्स हैं, विनय सर आपके बायो के हैं, या आपके तान्या मैम इंग्लिश की, और आपके जो सचिन सर हैं वो फिजिक्स के जो आपके टीचर हैं, तो वो सभी आपको जो बेस्ट टीचर्स हैं वो आपको यहाँ पर पढ़ाएंगे, ठीक है। तो आपको पता ही होगा, जैसे आप ट्वेल्थ में किसी भी स्टूडेंट से पूछा जिसने भी ट्वेल्थ का एग्जाम दिया और मेरे से पढ़ा है, तो वीडियोस आपके यूट्यूब पर हैं, आप सभी को पता है, आप क्लियरली देख सकते हो जो भी पढ़ाया गया था क्लास में वो हूबहू आपके एग्जाम में आया था। इवन न्यूमेरिकल्स भी छपे छपा गए थे, जो मैंने न्यूमेरिकल्स कराए थे ना, आप देख लेना ट्वेल्थ में किसी भी आपके जो भी भाई हैं, जो आपके बड़े भाई हैं, जो भी आपके अदर फ्रेंड्स हैं, तो आप उनसे पूछना कि जिन्होंने भी भास्कर भैया से पढ़ा है, सभी को पता है ये चीज़ कि भाई केमिस्ट्री का पेपर कैसा आया था, इवन अदर जो आपके पेपर्स आए थे वो ऐसे आए थे जो हूबहू छपे हुए आए थे, ठीक है। जो क्लास में कराया था क्वेश्चन इवन न्यूमेरिकल छपा छपा आ गया था, ठीक है। तो आपका बिलीवर्स का बैच इसके लिए हम लेकर आए हैं, काफी अच्छा बैच रहेगा, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो आराम से, जिसमें आपको पूरी ट्वेल्थ बहुत ही ईजी वे में और इतने डिटेल वे में पढ़ाई जाएगी कि अगर क्वेश्चन घुमा के भी आ जाए ना एग्जाम में तो भी आप उसे कर पाओ, ठीक है। तो आप चाहो तो इसे आराम से ज्वाइन कर सकते हो। इसकी डिटेल्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन में आपके पास नंबर दिया रहेगा, या फिर चैट बॉक्स में भी आप देख सकते हो अपने कमेंट सेक्शन में, वहां पर भी आपके पास नंबर दिया रहेगा, वहां पर आप आराम से इसकी पूरी डिटेल देख सकते हो, ओके। तो आज के लिए इतना ही, तो ये सेशन आपके लिए इतना ही था जिसमें मैंने आपको प्रॉपरली बता दिया कि भाई कैसे कैसे आपको ट्वेल्थ करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना। तो पूरे साल आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है, बस इन्हीं बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। तो जल्दी मिलेंगे हमारी क्लासेस में, तब तक के लिए bye bye, take care and study well, okay.